तो दोस्तों, आज तारीख हो गई है 11 अक्टूबर 2024 की, साथ ही में दिन है शुक्रवार का। तो आइए बिना देर किए फटाफट से जानते हैं aaj ki taza khabar और मुख्य समाचार। बाकी बीते कुछ दिनों से मुख्य समाचार के वीडियो क्यों नहीं आ रहे थे, इसके बारे में आपको किसी और वीडियो में बताएंगे। अभी फोकस करते हैं आज के मुख्य समाचार पे। तो देखें आज के मुख्य समाचार की पहली बड़ी खबर कि मोदी सरकार ने कट्टरपंथी समूह हिजबुत तहरीर पे लगाया बैन। जी हाँ, यरूशलेम में साल उन्नीस सौ तिरपन में बनी वैश्विक इस्लामिक समूह हिजबुत तहरीर को सरकार ने अभी हाल ही में बीते गुरुवार को बैन कर दिया, क्योंकि इस संगठन का मकसद जिहाद और आतंकी गतिविधियों के जरिए दुनिया भर में इस्लामिक राज्य और खिलाफत लाना था। केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से जारी अधिसूचना में कहा गया है कि ये संगठन भोले भाले लोगों को कट्टरपंथी बनाने, उन्हें IS जैसे आतंकी संगठनों में शामिल होने के लिए उकसाते थे, बढ़ावा देते थे, इसी वजह से इसे बैन कर दिया गया है। जानकारी के मुताबिक भले ही ये संगठन इजराइल फिलिस्तीन के यरूशलेम के पास की है, लेकिन इसके पैर दुनिया भर में फैले हुए हैं। भारत में भी इसी वजह से इसे बैन कर दिया गया है। धार्मिक मामलों को लेकर देखें एक और बड़ी खबर कि देश की राजधानी दिल्ली में शिव मंदिर पे चलेगा बुलडोजर, हाईकोर्ट ने रोक लगाने से कर दिया है इनकार। जी हां, अवैध कब्जे को लेकर दिल्ली विकास प्राधिकरण को अदालत के साथ ही आम लोगों की आलोचनाओं का भी सामना करना पड़ता है कि डीडीए की जमीन पर कोई भी कुछ भी बना लेता है। ऐसे इल्जामों को देखते हुए डीडीए ने पिछले कुछ महीनों से अतिक्रमण हटाओ, यानी कि डीडीए की जमीन पर जो भी अवैध चीजें बनी हुई है, चाहे वो किसी का घर हो, मस्जिद हो, मंदिर हो, उसको तोड़ने का काम किया जा रहा है। इसी कड़ी में एक मामला सामने आया है जिसमें दिल्ली हाईकोर्ट ने डीडीए के काम में दखल देने से इनकार कर दिया है। बात यह है कि स्थानीय लोगों ने एक याचिका दायर की थी एक पार्क को लेकर। असल में पार्क में काफी साल पुराना एक शिव मंदिर बना हुआ है, लेकिन यह मंदिर डीडीए की जमीन पर है, इसी वजह से इसे आने वाले दिनों में तोड़ दिया जाएगा। जानकारी के मुताबिक ये मंदिर करीब साठ साल पुराना है। एक और दिलचस्प बात यह है कि जहाँ पे ये मंदिर है, ठीक उसके सामने एक मस्जिद भी बनी हुई है और ये आसपास की पूरी जगह मंदिर मस्जिद के नाम से ही जानी जाती है। बाकी दोस्तों, आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आने वाले दिनों में अगर इस मंदिर को तोड़ दिया जाता है तो क्या ये सही होगा या गलत होगा। वहीं आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल sab kuchh sekho jano को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शायद आप जानते होंगे, चाहे आपका लाइक करना हो, शेयर करना हो या सब्सक्राइब करना हो, ये बिल्कुल फ्री है, लेकिन आपके लाइक, शेयर या सब्सक्राइब करने से हमें और ज्यादा अच्छा कंटेंट बनाने में मोटिवेशन मिलता है। धार्मिक मामलों को लेकर एक और चौंकाने वाली खबर आ रही है कि हिमाचल प्रदेश में दुकानों पर लगाए गए सनातन सब्जी वाला के पोस्टर हिंदुओं से सामान खरीदने और मुसलमानों का बहिष्कार करने की की गई अपील। जी हां, हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में मस्जिद विवाद के बीच देवभूमि संघर्ष समिति मुस्लिम समुदाय के बहिष्कार की अपील कर रही है। इस समिति द्वारा शिमला के उपनगर संजौली बाजार में फल व सब्जियों की दुकानों में सनातन सब्जी वाला के बोर्ड लगाए जा रहे हैं, यानी कि दुकानों को एक पोस्टर दिया जा रहा है जो हिंदू हैं, इस पे लिखा हुआ है सनातन सब्जी वाला या फल वाला। कुल मिलाकर आसान शब्दों में कहें तो ये हिंदू समिति चाहती है कि कोई भी सनातन व्यक्ति यानी कि हिंदू व्यक्ति मुसलमानों से कोई सामान न खरीदे। हालांकि जैसा कि आप जानते हैं, अपना देश कई सारे धर्म के लोगों का दुनिया में सबसे बड़ा गढ़ है और अपने देश के लगभग सभी जगहों पर सभी धर्म के लोग मिल जाते हैं। जाहिर बात है, ऐसे में इस समिति का ऐसा अपील करना आने वाले दिनों में हिंदू मुस्लिम मामले को गर्म कर सकता है। अब देखें बच्चों को लेकर एक बड़ी खबर कि अगर बच्चों ने मोबाइल फोन चलाने वाली आदत नहीं बदली, सौ में से नब्बे बच्चों की आंखें खराब हो जाएंगी। एम्स के डॉक्टरों ने दी है ये चेतावनी। जी हाँ, अपने रोते हुए बच्चे को चुप कराने के लिए अगर आप भी फोन दिखाते हैं, बताया गया है पाँच साल से कम उम्र के बच्चों में स्मार्टफोन या किसी भी तरह की स्क्रीन देखने की वजह से आंखों की बीमारी तेजी से बढ़ती जा रही है। एम्स के आरपी सेंटर के ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट के प्रोफेसर रोहित सक्सेना समेत कई एक्सपर्ट्स ने बताया है कि कई स्टडीज यानी कि अध्ययन में ये बात सामने आई है कि साल 2050 तक पूरी दुनिया में 50% लोग आंखों की बीमारी मायोपिया या ऐसे ही किसी दूसरी बीमारी से पीड़ित होंगे। वहीं बताया गया है ऐसा नहीं है कि आज की तारीख में हालात अच्छे हों, आज की तारीख में भी हालात अच्छे नहीं हैं। बताया गया है अपने कई पड़ोसी देश हैं जैसे कि चीन या जापान वगैरह, तो इन देशों में पाँच से पंद्रह साल के अस्सी से नब्बे फीसदी बच्चों में आंखों की बीमारी मायोपिया की समस्या है। इसका मतलब आसान शब्दों में ये हुआ कि आज की तारीख में भी चीन, जापान समेत कई देशों में पचास बच्चों की क्लास में करीब पैंतालीस बच्चे चश्मा लगाकर ही देख पाते हैं, जबकि आज से करीब तीस से चालीस साल पहले केवल पाँच बच्चे ऐसे होते थे जो चश्मा पहनते थे। जानकारी के मुताबिक ऐसा अनुमान लगाया गया है कि आने वाले कुछ समय के बाद यानी कि कुछ सालों में भारत में भी यही हालात हो सकते हैं। आइए अब देखते हैं अगली खबर जो बिहार के स्कूलों को लेकर आ रही है कि बिहार के सरकारी स्कूलों में जीन्स या टी शर्ट पहनने पे लिया जाएगा एक्शन, वहीं नाच गाने और रील बनाने पे भी लगा दी गई है रोक। जी हाँ, शिक्षा विभाग ने बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों यानी कि टीचरों के जीन्स टी शर्ट पहनने पर रोक लगा दी है। शिक्षा विभाग के आदेश के मुताबिक अब सरकारी स्कूलों में शिक्षक फॉर्मल ड्रेस में आएंगे। इसके अलावा सरकारी स्कूलों में डीजे डांस, गाना गाने और रील बनाने पे भी रोक लगा दी गई है। देखें अगली खबर के गूगल ने लॉन्च किया इमेजन थ्री एआई। जी हाँ, गूगल ने एक लंबे इंतजार के बाद आखिरकार अपने upgraded AI model Imagen three AI को लॉन्च कर दिया है। असल में गूगल ने अपने चैटबॉट जेमिनी के साथ इमेजन थ्री एआई का सपोर्ट दिया है। कुल मिलाकर आसान शब्दों में कहें तो इस फीचर के जरिए हाई क्वालिटी की इमेजेस बना सकते हैं, फोटोज बना सकते हैं, यानी आपको जैसी फोटो चाहिए इमेजन थ्री फीचर के जरिए आपको वैसी फोटो मिल जाएगी। आपको केवल गूगल के जेमिनी चैटबॉट में जाकर अपना टेक्स्ट लिखना है कि आप कैसी फोटो चाहते हैं और आपको वैसी फोटो दे दी जाएगी। सबसे अच्छी बात यह है कि अभी इस समय ये इमेजन थ्री फीचर पूरी तरह से सभी लोगों के लिए फ्री है। देखिए अगली खबर, ग्लोबल Hunger इंडेक्स में भारत है एक सौ पांचवें स्थान पर, पाकिस्तान हमसे पीछे है, लेकिन नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश हमसे बेहतर हैं। जी हाँ, ग्लोबल Hunger इंडेक्स की दो हज़ार चौबीस की लिस्ट में इस साल भारत एक सौ सत्ताईस देशों की सूची में एक सौ पांचवें नंबर पर है। हालांकि वहीं नेपाल की रैंकिंग अड़सठ है, श्रीलंका की छप्पन है और बांग्लादेश की चौरासी है। दोस्तों आपको बता दें, असल में ये नंबर रैंकिंग की है। जिस देश का नंबर जितना कम होगा वहाँ पे भूखमरी के हालात उतने बेहतर हैं, यानी कि वहाँ पे भूखमरी कम है। सोचने वाली या चौंकाने वाली बात यह है कि नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश वगैरह भूखमरी कम होने के मामले में हमसे बेहतर हैं। वहीं दोस्तों आपको आसान शब्दों में बता दें कि ग्लोबल Hunger इंडेक्स क्या होता है। असल में हर साल कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वर्ल्ड Hunger हेल्प ये जर्मनी में स्थित यूरोप का एक एनजीओ है, तो ये दोनों मिलकर इस पूरी रिपोर्ट को तैयार करते हैं। असल में ये रिपोर्ट कई तरह के पैमानों पर तैयार की जाती है, जैसे कि किसी देश में जो बच्चे पैदा होते हैं तो पाँच साल के अंदर कितने फीसदी बच्चों की जान चली जाती है, या किसी देश में अगर बच्चे हैं तो उनको रोजाना खाने के जरिए उतनी कैलोरी मिल पा रही है या नहीं, या इसके अलावा किसी देश में जो बच्चे हैं वो उम्र के हिसाब से ज्यादा पतले हैं या ज्यादा मोटे हैं। तो ऐसे ही कई पैमानों के आधार पर ये रिपोर्ट तैयार की जाती है। आसान शब्दों में कहें तो इस रिपोर्ट का कतई ये मतलब नहीं है कि अगर कोई देश इस लिस्ट में काफी ऊपर है, उसकी रैंकिंग बहुत ज्यादा है, तो वहाँ पे लोग भूख से मर रहे हैं, बल्कि ग्लोबल Hunger इंडेक्स कई तरह के पैमानों पे काम करता है। उन पैमानों को अगर ले लिया जाए तो फिर देश की रैंकिंग सही है कि भारत के कई हिस्सों में गाँव देहात में बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो उम्र के हिसाब से सेहत में उतने अच्छे नहीं होते। अब अगली खबर आ रही है यूपी वालों को लेकर कि यूपी में महंगी नहीं होगी बिजली। जी हाँ, यूपी की जनता के लिए राहत भरी खबर है। सरकार ने बिजली की दरें नहीं बढ़ाने का फैसला लिया है। पावर कॉर्पोरेशन के सभी प्रस्ताव खारिज कर दिए गए हैं, यानी कि जो बिजली कंपनियां हैं उनकी ये मांग थी सरकार से कि बिजली की दरें बढ़ाई जाएं, हालांकि उनकी मांगों को नहीं माना गया है। इसी वजह से यूपी की जो जनता है उनको ये बड़ी राहत मिली है। यूपी को लेकर एक और खबर आ रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि पूरे यूपी में आज रहेगी छुट्टी। सीएम योगी ने खुद इस सार्वजनिक अवकाश का ऐलान किया है। जी हाँ, यूपी में आज यानी कि शुक्रवार को महानवमी के अवसर पर छुट्टी का ऐलान किया गया है। विभिन्न संगठनों की मांग पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सार्वजनिक छुट्टी की घोषणा कर दी है। ऐसे में सभी सरकारी कार्यालय, स्कूल समेत या कई और कार्यालय बंद रहेंगे। मुख्यमंत्री के आदेश के अनुसार आज शुक्रवार को यानी कि 11 अक्टूबर को आवश्यक सेवाओं को छोड़कर सभी कार्यालयों में छुट्टी रहेगी। अब छुट्टियों की बात चली है तो छुट्टी को लेकर देखें एक और खबर कि पंजाब में सरकारी छुट्टी का ऐलान किया गया। इन शॉर्ट में बात यह है कि पंजाब में आने वाले 15 अक्टूबर को पंचायत चुनाव को लेकर छुट्टी की घोषणा की गई है। यानी कि सरकार ने 15 अक्टूबर को पंजाब में हर प्रकार के सरकारी संस्थान, स्कूल, कॉलेज समेत इसके अलावा अन्य सरकारी शाखाओं में छुट्टी का ऐलान किया है। देखें अगली खबर के देश के 11 लाख बच्चे बाल विवाह के खतरे में हैं। NCPCR द्वारा ये डेटा जारी किया गया है। अभी हाल ही में बीते गुरुवार को एक रिपोर्ट जारी करके कहा है कि उसने साल 2023-24 में ऐसे 11 लाख बच्चों की पहचान की है जो बाल विवाह के खतरे में हैं, यानी कि उनकी शादी बच्चों में ही कर दी जाएगी। बताया गया ऐसे बच्चों का पता लगाने के लिए NCPCR या जो इससे जुड़े विभाग हैं उन्होंने स्कूलों पर नजर रखी है। जिन भी बच्चों की शादी कम उम्र में होने वाली होती है तो अक्सर ये देखा जाता है कि ऐसे बच्चे पढ़ाई छोड़ देते हैं। आसान शब्दों में कहें तो ऐसे ही कई तरीकों का इस्तेमाल करके NCPCR ने ऐसे 11 लाख बच्चों की पहचान की है। बताया गया 11 लाख में से 5 लाख से ज्यादा बच्चे यूपी के हैं। बाकी वैसे भी कई सरकारी विभाग ऐसे बच्चों पर नजर रख रही हैं। तो जो भी लोग अपने बच्चों की शादी बहुत कम उम्र में करने वाले हैं वो वैसे ही सावधान रहें। देखें अगली खबर की भारत दो न्यूक्लियर सबमरीन बनाएगा, साथ ही में इकतीस प्रीडेटर ड्रोन अमेरिका से खरीदेगा। इन सभी में कुल अस्सी हजार करोड़ का खर्च आएगा, जिसको कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। दोस्तों जाहिर बात है ये दोनों ही डीलें अपने देश की सुरक्षा से जुड़ी हुई हैं। इन डील के पूरा होने की वजह से अपना देश सैन्य मामले में और ज्यादा ताकतवर होगा। तो आने वाले दिनों में भारत दो न्यूक्लियर सबमरीन बनाएगा। शायद आपको पता होगा सबमरीन एक ऐसे वाहन को कहा जाता है जो पानी के अंदर चलता है। जो ये सबमरीन बनाई जाएगी तो इसमें न्यूक्लियर हथियार रखे जा सकेंगे, यानी कि परमाणु हथियार। इसी बीच आपको बता दें कि Ration Card को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। जानकारी के मुताबिक जो भी लोग फ्री राशन लेते हैं, ये खबर खास करके उन लोगों के लिए है। शायद आपको पता होगा अभी हाल ही में कुछ समय पहले सरकार ने फ्री राशन लेने वालों के लिए ई केवाईसी कराना अनिवार्य कर दिया था। फिलहाल ताजा अपडेट ये है कि जो ई केवाईसी करवाने की डेडलाइन थी वो खत्म होने वाली थी, लेकिन सरकार ने डेडलाइन को बढ़ाकर अब इकतीस दिसंबर कर दिया है। वहीं आपको बताते चलें कि इसी बीच दिल्ली वालों को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं अगली खबर में कि दिल्ली में विधायक फंड में की गई बड़ी बढ़ोतरी। जी हाँ, दिल्ली में विधायक निधि में डेढ़ गुना की बढ़ोतरी की गई है। जानकारी के मुताबिक अब दिल्ली के हर विधायक को हर साल पंद्रह करोड़ रुपए मिलेंगे। इससे विधानसभा के स्तर पर सीवर, सड़क, इसके अलावा भी दूसरी छोटी मोटी समस्याओं को समाधान देने में सहूलियत मिलेगी। जानकारी के मुताबिक अभी से पहले दिल्ली के हर विधायक को हर साल दस करोड़ रुपए का फंड दिया जाता था। आइए अब अगली खबर में जानते हैं चुनाव को लेकर कुछ ताजा अपडेट्स। झारखंड और महाराष्ट्र के लिए जल्दी विधानसभा चुनाव का ऐलान होगा। जी हाँ, हरियाणा और जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव से निपटने के बाद चुनाव आयोग का ध्यान अब झारखंड और महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव पर है। ऐसा अनुमान है कि अगले हफ्ते की शुरुआत तक तारीख का ऐलान कर दिया जाएगा, यानी कि सोमवार को, मंगलवार या बुधवार वगैरह को। देखें इसी कैटेगरी से एक और खबर कि PM Modi का स्ट्राइक रेट बावन फीसदी रहा। जी हां, हरियाणा में लगातार तीसरी बार बीजेपी ने सत्ता हासिल कर ली है। ऐसा करने वाली बीजेपी इकलौती ऐसी पार्टी बन गई है जो तीसरी बार हरियाणा में सरकार बनाने जा रही है। शायद आपको पता होगा हरियाणा में बीजेपी ने नब्बे में से अड़तालीस सीटें जीती हैं। जानकारी के मुताबिक कई सीटों पर मोदी ब्रांड का जादू चला है, यानी कि लोगों ने PM Modi के नाम पे वोटिंग की है। वहीं आपको बता दें अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में भी विधानसभा चुनाव के दौरान बीजेपी ने उनतीस सीटें जीती हैं और ये अब तक का सबसे बेहतर प्रदर्शन रहा है जम्मू में। हालांकि कश्मीर में बीजेपी का खाता भी नहीं खुला है, लेकिन जम्मू कश्मीर को मिलाकर बीजेपी ने अच्छा प्रदर्शन किया है। तो बताया गया है कई सीटों पर जो PM Modi के नाम का असर पड़ा है, तो इसका असर आने वाले दिनों में महाराष्ट्र, झारखंड या दिल्ली के विधानसभा चुनावों में देखने को मिल सकता है। वहीं जैसा कि आपने जाना, बीजेपी ने जम्मू कश्मीर में उनतीस सीटें जीती हैं, लेकिन ये बहुमत के आंकड़े से काफी पीछे है। जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस सरकार बनाने जा रही है, यानी कि गठबंधन में। इसी कड़ी में देखें ये अगली खबर कि उमर अब्दुल्ला दूसरी बार जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री बनेंगे। विधायकों के नेता चुने गए, तेरह या चौदह अक्टूबर को शपथ ले सकते हैं। वहीं आपको बता दें उमर अब्दुल्ला आर्टिकल तीन सौ सत्तर को सपोर्ट करते हैं। अभी हाल ही में उन्होंने बयान दिया है कि भाजपा से जो आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाया गया है उसकी बहाली करना, उसे दोबारा लागू करने को कहना मूर्खता है। उनका कहना है कि जब केंद्र में सरकार बदलेगी तब इस पर चर्चा करेंगे। आसान शब्दों में कहें तो उन्होंने ये कहना चाहा है कि अभी बीजेपी से कितना भी कह लिया जाए कि तीन सौ सत्तर दोबारा लागू किया जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जब केंद्र में सरकार बदल जाएगी, बीजेपी हट जाएगी, तो इस पर चर्चा की जाएगी। देखें अगली खबर के जनवरी 2025 के बाद जनगणना शुरू हो सकेगी, सीमाएं सील करने की रोक हट गई है। जी हां, देशव्यापी जनगणना अब 2025 में शुरू हो पाएगी। जनगणना रजिस्ट्रार ने एक आदेश जारी कर राज्यों को अपने मंडलों, जिलों, सब डिवीजनों, तहसीलों और गांवों की सीमाएं 31 दिसंबर 2024 तक बदलने की छूट दे दी है। पहले ये सीमा 30 जून तक थी। तो इसी नए आदेश की वजह से ये पता चलता है कि जो देशव्यापी जनगणना है, पूरे देश में जो जनगणना होती है, अब वो जनगणना जनवरी 2025 या इसके बाद हो सकेगी। बात यह है कि जनगणना से पहले राज्य की सरकारों को अपने जिलों की सीमाओं को अगर बदलना है, बॉर्डर को बदलना है, बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। आइए अब चलते हैं उस खबर की ओर जो बिहार के समस्तीपुर से आ रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं अगली खबर में कि समस्तीपुर में पुलिस वालों को दौड़ा दौड़ा के पीटा गया। वारंटी को गिरफ्तार करने के लिए टीम गई हुई थी। जी हाँ, बिहार के समस्तीपुर में एक आरोपी को पकड़ने गई पुलिस की टीम पर गाँव के लोगों ने हमला कर दिया। पुलिस आरोपी को गाड़ी में बिठा के ले जा रही थी, तभी गाँव वालों ने हमला कर दिया। लोगों ने दौड़ा दौड़ा कर पुलिस वालों के साथ मारपीट की। इसमें पांच पुलिसकर्मी घायल हुए हैं। इसके अलावा एक महिला समेत पांच गाँव के लोग भी जख्मी हुए हैं। ये पूरा मामला बीते सोमवार रात का है और ये घटना समस्तीपुर के मुसरी घरारी थाना क्षेत्र के हरपुर एलोथ गाँव की है। वहीं बताया गया जानकारी के मुताबिक आरोपी को शराब के एक मामले में गिरफ्तार करना था। देखें अगली खबर के फ्लिपकार्ट जैसी 19 फर्जी वेबसाइटों से 50 करोड़ की ठगी की अब ठगी करने वाले आरोपियों को पकड़ लिया गया है। जी हां, गुजरात में सूरत की सरथाना पुलिस ने छह लोगों के गिरोह का भांडाफोड़ किया है, जो नकली ई कॉमर्स वेबसाइट बनाकर सोशल मीडिया पर भारी छूट का लालच देकर लोगों को ठगते थे। ये लोग ग्राहकों से पैसे लेकर सामान की डिलीवरी नहीं करते थे। दोस्तों, केवल गुजरात में नहीं बल्कि ये गिरोह पूरे देश में अपना रैकेट चला रहे थे। शायद ऐसा हो सकता है इस गिरोह के कई सदस्य अभी भी इस काम में लगे हुए हों। आपने खास करके सोशल मीडिया पर या शॉर्ट वीडियो देखते समय या रील वगैरह देखते समय कई ऐसे वीडियो देखे होंगे जहाँ पे कई तरह के सामान बहुत ही सस्ते दिए जाते हैं। कई बार तो ये भी बताया जाता है कि ये सामान आपको अमेजन पे मिल रहा है या फ्लिपकार्ट पे मिल रहा है। आप जब लिंक पे क्लिक करते हैं और जो वेबसाइट खुलती है तो वो कई बार बिल्कुल फ्लिपकार्ट की तरह होती है देखने में। ऐसे में कई लोग सामान ऑर्डर कर देते हैं, पैसे दे देते हैं, लेकिन सामान की डिलीवरी नहीं होती। तो हमेशा ध्यान रखें, जब भी कोई सामान ऑनलाइन खरीदें तो ऐसी जगह से खरीदें जो बिल्कुल भरोसेमंद हो, जैसे कि फ्लिपकार्ट या अमेजन वगैरह। देखें अगली खबर के भोले बाबा से न्यायिक आयोग ने सवा दो घंटे पूछताछ की। जी हां, हाथरस भगदड़ के तीन महीने के बाद भोले बाबा उर्फ सूरजपाल न्यायिक आयोग के सामने पेश हुआ। अभी हाल ही में बीते गुरुवार को लखनऊ में एक बंद कमरे में उससे सवा दो घंटे तक पूछताछ की गई। शायद आपको पता होगा, हाथरस में बीते दो जुलाई को भोले बाबा के सत्संग में भगदड़ मच गई थी और 121 लोगों की जान चली गई थी। इसी मामले में तीन महीने के बाद पूछताछ हो रही है। हालांकि वहीं दूसरी ओर दैनिक भास्कर से भोले बाबा के वकील एपी सिंह ने कहा है कि इस घटना में बाबा का कोई हाथ न पहले था और न अब है और न ही भविष्य में रहेगा। उन्हें एसआईटी से क्लीन चिट भी मिल चुकी है। अब अगर क्लीन चिट दे दी जाएगी तो ऐसे में सवाल उठेगा कि भगदड़ में जो 121 लोगों की जान गई थी उसका जिम्मेदार आखिर कौन है। देखिए अगली खबर, कोलकाता रेप मर्डर केस में डॉक्टरों की भूख हड़ताल का आज है पांचवा दिन।
सरकार से मीटिंग बेनतीजा रही है। वहीं अभी हाल ही में मुर्शिदाबाद के दुर्गा पंडाल में इस मामले में सम्मिलित पूर्व प्रिंसिपल को महिषासुर के रूप में दिखाया गया। जी हाँ, कोलकाता के आरजी मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर से रेप और मर्डर के विरोध में नौ ट्रेनी डॉक्टर भूख हड़ताल पे बैठे हुए हैं। आज इनकी भूख हड़ताल का छठवां दिन है। वहीं जानकारी के मुताबिक अभी हाल ही में बीते बुधवार को मुख्य सचिव मनोज पंत के साथ डॉक्टरों के एक दल ने करीब दो घंटे की मीटिंग की थी। हालांकि डॉक्टरों की जो मांगे थी उन पर सहमति नहीं बन पाई और मीटिंग बेनतीजा रही। इस मामले में डॉक्टर्स बोले कि राज्य सरकार ने दुर्गा पूजा के बाद मांगों के बारे में सोचने की बात कही थी। हमारे साथी चार दिन से भूख हड़ताल पर हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि हमें अपनी मांगों को लेकर केवल आश्वासन दिया जा रहा है, मांगे पूरी नहीं की जा रही हैं। जानकारी के मुताबिक पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी सरकार से डॉक्टर्स की नौ मांगे हैं। मांगों की लिस्ट आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। वैसे ये मामला काफी पुराना होता जा रहा है। देखें अगली खबर, फायर सेफ्टी नियमों पर बॉम्बे हाईकोर्ट ने की टिप्पणी। कहा आग लगने को लेकर अगर मानदंड लागू नहीं किए गए तो मुंबई में जो भी डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जो भी बिल्डिंगें घर वगैरह बन रहे हैं, उन सभी पर रोक लगा दी जाएगी। जी हाँ, बॉम्बे हाईकोर्ट ने अभी हाल ही में बीते बुधवार को राज्य सरकार यानी कि महाराष्ट्र की सरकार को फटकार लगाते हुए कहा है कि जब आग लग जाती है तो उस समय क्या प्रोटोकॉल होने चाहिए, लोगों को बचाने को लेकर, आग बुझाने को लेकर, या जो पहले बिल्डिंग बनती है उसमें आग लगने के समय को लेकर क्या इंतजाम किया जा रहा है, ये सभी नियम तय किए जाएं, वरना मुंबई में जो भी डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जो भी बिल्डिंगें वगैरह बन रही हैं, उन सभी पर रोक लगा दी जाएगी। देखें अगली खबर के मियां खलीफा के साथ नजर आए पाकिस्तानी क्रिकेटर वसीम अकरम। फैंस सब उन्हें खास करके पाकिस्तानी जम के ट्रोल कर रहे हैं। जी हाँ, पाकिस्तान के पूर्व दिग्गज cricketer Wasim Akram social media पर ट्रोल किए जा रहे हैं। लोग उन्हें भला बुरा कह रहे हैं। बात यह है Pakistani cricket fans social media पर वसीम अकरम की जम के बेइज्जती कर रहे हैं। असल में वसीम अकरम एक एड यानी कि प्रचार के पोस्टर में पोर्न स्टार मियां खलीफा के साथ नजर आए थे, तो पोस्टर और एड का वीडियो देखने के बाद पाकिस्तानी फैंस काफी ज्यादा गुस्सा हो गए हैं। वैसे आपको बता दें वसीम अकरम अपनी पूरी फैमिली के साथ पाकिस्तान नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं। देखिए अगली खबर के इजराइल दो तरफा हमले कर रहा है। इन हमलों में हिजबुल्लाह के पाँच सौ से ज्यादा ठिकानों को नष्ट किया गया है। इसी दौरान गाजा में फिर से अट्ठाईस लोगों की जान गई है। जी हाँ, गाजा पट्टी में विस्थापितों को आश्रय देने वाले के स्कूल पर इजरायली हमले में अभी हाल ही में बीते गुरुवार को कम से कम अट्ठाईस लोगों की जान गई है, जबकि कई लोग जख्मी हुए हैं। आसान शब्दों में कहें तो इजराइल ने एक ऐसे स्कूल पे हमला किया जहां पर आम जनता को यह कह के भेजा गया था कि आप यहाँ पे रह सकते हैं, यहाँ पे हमला नहीं होगा। लेकिन वैसे ही एक स्कूल पे अभी हाल ही में हमला किया गया। हमला करने के बाद इजरायली सेना ने कहा कि उसने नागरिकों के बीच छिपे आतंकवादियों को निशाना बनाया है। हालांकि इस दौरान अट्ठाईस लोगों की जान चली गई। वहीं आपको बता दें सेना ने इस सप्ताह की शुरुआत में उत्तरी गाजा में हमास के खिलाफ बड़े पैमाने पर हवाई और जमीनी अभियान शुरू किया था। हमास के अलावा इजरायली रक्षा बल लेबनान के दक्षिण में भी हमला कर रहा है, क्योंकि उस साइड से भी हमले किए गए थे। ये लेबनान का वही हिस्सा है जो कि हिजबुल्लाह के अंडर में है। बताया गया है इस हफ्ते में जो भी हमले किए गए हैं तो उन हमलों में हिजबुल्लाह के पाँच सौ से ज्यादा ठिकानों को नष्ट कर दिया गया है, कई आतंकवादियों को मार गिराया गया है। देखिए अगली खबर के अमेरिका में हेलेन तूफान बरसा रहा है कहर, दो सौ पच्चीस लोगों की जा चुकी है जान। तूफान की रफ्तार दो सौ किलोमीटर प्रति घंटा है और इसी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। बारह राज्यों में एक करोड़ बीस लाख लोग प्रभावित हुए हैं। तूफान बहुत ही खतरनाक है। तूफान की वजह से एक हजार फ्लाइट्स को रद्द करना पड़ा है। इसके कुछ वीडियो आए हैं जिनकी झलकी आप भी देख सकते हैं। इस वजह से बाढ़ वगैरह भी आई हुई है। वहीं बताया गया है ये सदी का सबसे खतरनाक तूफान है। तूफान के दौरान तीन घंटे में ही इतनी बारिश हुई जो कि तीन महीनों की बारिश थी। तूफान की चपेट में तो बहुत सारे लोग आए हैं। वहीं इस तूफान की वजह से जो बाढ़ आई है तो बाढ़ की चपेट में बीस लाख लोग आ गए हैं। आइए दोस्तों आपको लगे हाथों बताते हैं अपने देश के मौसम का हाल, खास करके बारिश को लेकर। स्काईमेट वेदर द्वारा इसे जारी किया गया है। तो आज ग्यारह अक्टूबर 2024 को कर्नाटक में, केरल में, आंध्र प्रदेश में, लक्षद्वीप में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। हालांकि <clears throat> हालांकि इन राज्यों में कुछ जगहों पर भारी बारिश भी हो सकती है। इसके अलावा भी महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश में, मध्य प्रदेश के दक्षिणी हिस्सों में और तमिलनाडु में भी आज हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इसके अलावा भी पश्चिमी हिमालय में, बिहार में, दक्षिणी गुजरात में, उड़ीसा में, साथ ही में उत्तर पूर्व भारत यानी कि छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी आज हल्की बारिश की संभावना है। अभी हमने आपको जिन भी राज्यों के नाम बताए हैं तो उनको छोड़कर बाकी जगहों पर मौसम सूखा बने रहने की संभावना है। देखें अगली खबर, कम्युनिस्ट देश लाओस पहुंचे PM Modi, बौद्ध भिक्षुओं ने किया स्वागत। जी हां, प्रधानमंत्री मोदी इंडिया आसियान समिट में शामिल होने के लिए दो दिन के दौरे पर बीते गुरुवार को कम्युनिस्ट देश लाओस पहुंचे। PM Modi ने इंडिया आसियान समिट को संबोधित किया। देखें अगली खबर के सीजेआई चंद्रचूड़ बोले, मैंने देश की पूरी निष्ठा से सेवा की है, इतिहास मेरे कार्यकाल को कैसा आकलन करेगा इस बात की चिंता है। आने वाले दस नवंबर को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ रिटायर हो रहे हैं। रिटायर होने से पहले उन्होंने ये बातें कही हैं। देखें अगली खबर के रतन टाटा के अंतिम दर्शन करने के लिए उमड़ा सैलाब, गृह मंत्री से लेकर अंबानी तक कई दिग्गज पहुंचे विदाई देने। जी हां, टाटा सन्स के मानद चेयरमैन रतन नवल टाटा का बीते गुरुवार 10 अक्टूबर को मुंबई के वर्ली शमशान घाट पर राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया। इससे पहले उनका पार्थिव शरीर नमरीन पॉइंट स्थित national centre for performing arts में अंतिम दर्शन के लिए रखा गया था। तो विदाई देने के लिए बड़े बड़े दिग्गज पहुंचे, मुकेश अंबानी हो या उनकी बीवी हो, गृह मंत्री हो, इसके अलावा कई और लोग। वहीं शायद आपको पता होगा रतन टाटा का जो टाटा साम्राज्य है, जो पूरा बिजनेस है, वो बहुत ज्यादा बड़ा है। चाहे टाटा नमक की बात हो या एयर इंडिया की बात हो या एयर एशिया की बात हो या टाटा मोटर यानी कि टाटा की गाड़ियों की बात हो, ये एक पूरा समूह है। चिंता वाली बात यह है कि रतन टाटा ने अपने उत्तराधिकार की घोषणा नहीं की है कि उनके बाद कंपनियों का चेयरमैन कौन होगा। हालांकि बताया जा रहा है उनके एक सौतेले भाई हैं नोएल, वो बड़े दावेदार हो सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.